हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि सभी बहुत अच्छे होंगे और सभी की सीटेट की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आज हम सीटेट के आपके एग्ज़ाम जो कि आपका सात जुलाई को होने वाला है, उसके लिए पढ़ने वाले हैं सीडीपी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। ऐसे करके आपके जितने भी सीडीपी के वन लाइनर के थ्रू जितने भी प्रीवियस ईयर में आपके पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन सभी को कवर करा दिया जाएगा। तो आज हम मोस्ट इंपॉर्टेंट सीटेट के लिए आपकी सीडीपी के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, उन्हें पढ़ने वाले हैं। जिन भी स्टूडेंट्स का सीटेट का पेपर फर्स्ट होने वाला है, उनके लिए भी बेनिफिशियल रहने वाले हैं और जिनका पेपर सेकेंड होने वाला है, उनके लिए भी बेनिफिशियल रहने वाला है। यानी कि आपके प्राइमरी और अपर लेवल दोनों के सीटेट के लिए सीडीपी के आपके जो थर्टी मार्क्स के आने वाली है, उसके लिए सारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो हम स्टार्ट करने वाले हैं। सबसे पहले जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है सीखने का वह सिद्धांत जो पूर्ण रूप से केवल अवलोकनीय व्यवहार पर आधारित होता है, वह सीखने का कौन सा सिद्धांत होता है। यानी कि ऐसा सिद्धांत जिसमें पूरी तरह से अगर देखा जाए वो केवल अवलोकन व्यवहार पर, यानी जो व्यक्ति का जो व्यवहार दिखाई पड़ रहा है, जो व्यक्ति हमारे समक्ष खड़ा है, उसका जो सामने जो हमें व्यवहार समझ में आ रहा है, वो व्यवहार, ये सिद्धांत किस पर आधारित है? तो ये सिद्धांत व्यवहारवादी सिद्धांत के अंतर्गत आएगा, यानी इसे व्यवहारवादी सिद्धांत कहा जाएगा, क्योंकि जब हम किसी भी चीज़ का अवलोकन करते हैं और वो चीज़ हमारे सामने प्रत्यक्ष रूप में होती है तो उस सिद्धांत को किसके अंतर्गत रखा जाता है? व्यवहारवाद के अंतर्गत रखा जाता है। उसी के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमा हर पाठ को बहुत जल्दी सीख लेती है, जबकि लीना उसे सीखने में ज़्यादा समय लेती है। यह विकास के किस सिद्धांत को दर्शाता है? यानी कि एक स्टूडेंट है जिसका नाम है सीमा, वह किसी भी चीज़ यानी उसे कोई भी चीज़ पढ़ाई जाती है तो वो उस चीज़ को बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी समझ लेती है। लेकिन दूसरी स्टूडेंट है जिसका नाम है लीना, उसे अगर कोई भी चीज़ उसी तरीके से उसी क्लासरूम में सिखाई जाती है, लेकिन उसे सीखने में वो ज़्यादा टाइम लेती है या उतना नहीं सीख पाती है जितना कि सीमा सीख पाती है। तो ये विकास का कौन सा सिद्धांत कहा जाएगा? तो व्यक्तिक भिन्नता का सिद्धांत कहा जाएगा। कौन सा सिद्धांत कहा जाएगा? व्यक्तिक भिन्नता। जैसे कि हमारे समाज में जितने भी लोग रह रहे होते हैं, जितने भी व्यक्ति हैं, जितने भी बच्चे हैं, प्राणी हैं, हर इंसान में हर तरह से व्यक्तिक भिन्नता पाई जाती है। कोई भी मनुष्य एक दूसरे के जैसा नहीं होता है, हर व्यक्ति एक दूसरे व्यक्ति से अलग होता है। चाहे जुड़वा बच्चे ही क्यों ना हो, उनमें भी हम देखते हैं कि हमें व्यक्तिक भिन्नता देखने के लिए मिलती है, चाहे वह किसी के रंग रूप को लेकर हो, उसकी आदतों को लेकर हो, उसके व्यवहार को लेकर हो, उसके सीखने की क्षमता को लेकर हो, यानी कि जो व्यक्तिक भिन्नता है वो हर व्यक्ति में पाई जाती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने के सिद्धांत के संदर्भ में इसके फोल्डिंग की ओर संकेत करता है। तो सीखने के जो सिद्धांत दिए गए हैं उसमें इसके फोल्डिंग पहले तो वर्ड पूछा जाता है, इसके फोल्डिंग वर्ड का यूज किसके द्वारा किया गया है? तो इसका यूज किया गया है वाइगोत्स्की के द्वारा। वाइगोत्स्की के द्वारा इसे इसके फोल्डिंग वर्ड को यूज किया गया है।
स्केफोल्डिंग कहा किसे जाता है? तो सीखने में वयस्कों द्वारा जो अस्थायी सहयोग होता है उसे स्केफोल्डिंग कहा जाता है। यानी कि कोई भी बालक ऐसा होता है जो किसी भी चीज़ को सीख रहा है, उसे वयस्कों द्वारा यानी उससे थोड़े से जो ज़्यादा जानकार व्यक्ति होते हैं, उससे जो बड़े लोग होते हैं, उनके द्वारा जो अस्थायी सहयोग दिया जाता है, यानी थोड़ी सी उनकी हेल्प कर देना होता है, उसे क्या कहा जाता है? स्केफोल्डिंग कहा जाता है। जैसे कि एक बालक साइकिल चलाना सीखता है, यानी एक बालक है जो साइकिल चलाना सीख रहा है, उस बालक को जैसे वो बालक बैठना जानता है, साइकिल पर बैठ गया, अब उसे साइकिल चलानी नहीं आती है, तो पीछे से किसी व्यक्ति द्वारा उसे थोड़ा सा धक्का दे दिया जाए या उसे संभालने के लिए बैठने तक उसे संभाल लिया जाए, तो जो थोड़ी सी उसे हेल्प दी गई है साइकिल चलाने के लिए, उसी चीज़ को स्केफोल्डिंग कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयोजन विधि के प्रतिपादक हैं, यानी कि जो प्रयोजन विधि है उसके प्रतिपादक किसे कहा जाता है? तो प्रयोजन विधि के प्रतिपादक किलपैट्रिक को माना जाता है। तो जो आपकी प्रोजेक्ट विधि भी इसे बोला जाता है, तो प्रोजेक्ट विधि के जो ऑथर हैं, प्रतिपादक हैं, वो कौन है? किलपैट्रिक जी हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में शिक्षा का सबसे उपयुक्त उपागम कौन सा है? यानी कि जो इस समय, वर्तमान समय का मतलब होता है इस समय में जो शिक्षा का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट उपागम माना जाता है वो किस चीज़ को माना जाता है? तो सृजनवादी उपागम को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। सृजनवादी उपागम कौन सा होता है? किसी भी चीज़ को करके सीखना है, यानी कोई भी ऐसी चीज़ जो पुरानी चीज़ है, कोई भी नष्ट हो गई और बालक उसका दोबारा आविष्कार कर लेता है, उसके द्वारा नई चीज़ें बना देता है। कोई भी ऐसी चीज़ जो खराब हो चुकी है, बालक उसके द्वारा नए उत्पाद का निर्माण कर देता है, यानी क्रिएटिविटी एक प्रकार से करना सीख जाता है। एक बालक कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी करता रहता है, तो इसी शिक्षा को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट शिक्षा माना गया है, सबसे ज़्यादा उपयुक्त उपागम माना गया है। तो सृजनवादी जो उपागम होता है वो वर्तमान समय में सबसे ज़्यादा प्रचलित और इम्पोर्टेंट माना जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षक को विद्यार्थियों की तत्परता स्तर को बढ़ाना है, ऐसा करने के लिए सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? यानी कि एक शिक्षक है जिसे विद्यार्थी हैं जो हमेशा तत्पर रहें, किसी भी चीज़ को करने के लिए हमेशा एक्टिव रहें, इस स्तर को उसे बढ़ाना है, तो उसके लिए उसे कौन सा ऐसा मेथड यूज करना चाहिए जो सबसे ज़्यादा सही हो, सबसे ज़्यादा अच्छे से उससे बच्चे सीख सकें। तो उसका आंसर हो जाएगा विशेष प्रकरण से संबंधित सृजनात्मक क्रियाकलाप को कक्षा में संगठित करवाकर। यानी कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा कि एक अध्यापक को चाहिए कि वो बालकों को सृजनात्मक तरीके से, यानी किसी भी चीज़ की क्रिएटिविटी को ध्यान में रखते हुए उनका जो क्रियाकलाप है, यानी वो जो कार्य है उसे क्लासरूम के अंदर करवाया जाए, तो इसके द्वारा जो बालक हैं वो बहुत अच्छे से सीखते हैं। तो जितनी भी चीज़ें हैं उसे विशेष प्रकरण से संबंधित सृजनात्मक क्रियाकलाप है उन्हें कक्षा में अगर करवाएगा अध्यापक, तो जो बालक हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे से चीज़ों को सीख पाएंगे। तो एक अध्यापक को सबसे ज़्यादा बालक को करके सीखने पर बल देना चाहिए, बालक केंद्रित शिक्षा को ध्यान में रखना चाहिए और बालक को क्रिएटिव चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा कराई जानी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट है, वर्तमान समय में शिक्षक की भूमिका है, यानी कि इस समय में अगर देखा जाए तो शिक्षक किस प्रकार से कार्य करता है, शिक्षक की क्या भूमिका है, तो एक सुगमकर्ता के रूप में शिक्षक को जाना जाता है। बालक की किसी भी चीज़ में उसे जो भी कार्य करना है उस चीज़ को उसके शिक्षक के माध्यम से उस चीज़ को सरल बनाया जा सकता है, सुगम बनाया जा सकता है। बालक को आसानी से सिखाने के लिए जो अध्यापक होता है वो एक प्रकार से प्रेरणा प्रदान करता है, बालक को प्रेरणा देता है। उसी के द्वारा जो वर्तमान समय में शिक्षक की जो भूमिका है बालक के जीवन में वो एक सुगमकर्ता के रूप में मानी जाती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आपकी कक्षा में कोई बच्चा अधिगम अक्षम हो तो आप क्या करेंगे? यानी कि अगर एक क्लासरूम में कोई भी स्टूडेंट ऐसा हो जो सीखने में अक्षम हो, यानी कि वो किसी भी चीज़ को बहुत अच्छे से सीख नहीं पा सकता हो या एक प्रकार से मंद बुद्धि हो, बाकी जो बालक इस क्लासरूम में है उनकी तुलना में कम सीख पाता हो, तो ऐसा बालक अगर आपकी क्लासरूम में होता है तो आप एक शिक्षक होने के नाते क्या ऐसा कार्य करेंगे कि वो सीख पाए? तो उसकी अक्षमता किस प्रकार की है यह जानकर उसको सिखाने का प्रयास करेंगे। तो एक अध्यापक को क्या चाहिए कि सबसे पहले इस चीज़ की जानकारी करे कि बालक में अक्षमता किस प्रकार की है, ऐसा क्या रीज़न है कि बालक सीख नहीं पा रहा है, उसे सुनने में परेशानी है, उसे बोलने में परेशानी है, कि उसे कोई भी चीज़ एक बार में समझ में नहीं आती, दो तीन बार में समझ में आ जाती है, या बालक अच्छे से याद नहीं कर पाता, या जिस मेथड से आप उसको सिखा रहे हो वो मेथड उसके लिए यूज़फुल नहीं है, उस मेथड से बालक नहीं सीख पा रहा है। तो एक अध्यापक होने के नाते आपको क्या करना चाहिए, बालक की अक्षमता किस प्रकार की है इस चीज़ का पता लगाया जाना चाहिए। और उसके बाद में जब आपको पता चल जाता है कि ऐसा क्या रीज़न है कि बालक सीख नहीं पा रहा है, अलग-अलग मेथड का यूज़ करके आप उसे सिखा सकते हैं, ये जानकर आपको सिखाने का प्रयास करना है कि बालक की अक्षमता का कारण क्या है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने का वह सिद्धांत जो केवल अवलोकित व्यवहार पर निर्भर करता है, सीखने के किस सिद्धांत से जुड़ा हुआ है? तो ऐसा आ, कोई भी सिद्धांत जो आपके अवलोकित व्यवहार पर निर्भर करता है वो कौन सा सिद्धांत होता है? व्यवहारात्मक सिद्धांत होता है, यानी कि बालक का जो व्यवहारवादी सिद्धांत होता है उस पर डिपेंड करता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सृजनशीलता के पोषण हेतु एक अध्यापक को अपने विद्यार्थियों को रखना चाहिए। यानी कि एक अध्यापक है जो अपने बालक को क्रिएटिव बनाना चाहता है, सृजनशील बनाना चाहता है, तो ऐसे अध्यापक को अपने विद्यार्थियों को क्या करना चाहिए, उन विद्यार्थियों को उसे कार्य केंद्रित रखना चाहिए, यानी कि जो चीज़ें वो सिखा रहा है उस चीज़ पर उनका लक्ष्य केंद्रित होना चाहिए, उस चीज़ पर बालकों का पूरा फोकस होना चाहिए। ऐसी इन सभी चीज़ों का ध्यान एक अध्यापक को रखना चाहिए। अगर वह अपने बालकों को क्रिएटिव बनाना चाहता है, सृजनशील बनाना चाहता है, तो उनको कार्य केंद्रित और लक्ष्य केंद्रित यानी इन सभी चीज़ों के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि उन्हें जो भी कार्य दिया गया है, जो भी उनका टारगेट है, जो भी उनका लक्ष्य है, जो भी चीज़ें वो सीखना चाहते हैं, जो भी चीज़ें वो अचीव करना चाहते हैं, उन सारी चीज़ों पर अपना पूरा फोकस रखें और किस प्रकार से उन्हें सीखा जा सकता है उन पर अपना पूरा फोकस रखें, उन्हें एक प्रकार से कार्य केंद्रित और लक्ष्य केंद्रित बनाया जा सके। कौन सा मत अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने की व्याख्या करता है? यानी कि जो अंतर्दृष्टि का सिद्धांत है वो किसके द्वारा दिया गया है? गेस्टाल्टवादियों के द्वारा दिया गया है। तो ऐसा कौन सा मत है, यानी कि ऐसा कौन सा सिद्धांत है जो अंतर्दृष्टि द्वारा बालकों को सीखने में व्याख्या करता है, बालकों को सिखाने में पूरा ध्यान रखता है? तो गेस्टाल्टवादी ऐसा सिद्धांत है जो अंतर्दृष्टि के द्वारा सीखने पर ध्यान रखता है। गेस्टाल्टवादी किन्हें कहा जाता है? तो ऐसे तीन व्यक्ति हैं जिन्हें गेस्टाल्टवादी कहा जाता है। सबसे पहले है कोहलर, उसके बाद है आपके कोफका, उसके बाद है आपके बर्दीमर। यानी के के डब्ल्यू से आप याद रख सकते हैं कि कोहलर, कोफका और बर्दीमर हैं जिन्हें गेस्टाल्टवादी कहा जाता है। गेस्टाल्टवादियों की संख्या कितनी है? तीन है। कौन कौन से हैं? कोहलर है, कोफका है, बर्दीमर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मनोवैज्ञानिक ने सीखने की सामग्री के रूप में निरर्थक शब्दों का प्रयोग किया है? तो यानी कि ऐसा कौन सा मनोवैज्ञानिक है जिसने सीखने की सामग्री के रूप में निरर्थक शब्दों का यूज किया है? तो एबिंगहॉस एक ऐसे मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने सीखने की सामग्री के रूप में निरर्थक शब्दों का यूज किया है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने का नियम किसने दिया है? तो अगर क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, चाहे पेपर फर्स्ट हो चाहे पेपर सेकंड हो, ये जितने भी क्वेश्चन है वो आपके प्रीवियस ईयर के दोनों ही एग्जाम में आए हुए हैं, पेपर सेकंड और पेपर फर्स्ट दोनों के ही लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन बिल्कुल इसी तरीके से पूछे जाते हैं। तो सीखने का नियम किसके द्वारा दिया गया है? तो सीखने का सिद्धांत थॉर्नडाइक के द्वारा दिया गया है। थॉर्नडाइक का अगर पूछा जाता है प्रयोग किस पर किया था, तो एक बिल्ली पर प्रयोग किया था। थॉर्नडाइक ने प्रयोग किस पर किया था? बिल्ली पर किया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार की योग्यता का अधिगम सामाजिक विकास कहा जाता है, ये कथन किसका है? यानी तो ये कथन आपका किसके द्वारा दिया गया है? हरलॉक के द्वारा दिया गया है। सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ क्या है? तो सीखने का सर्वाधिक अगर उपयुक्त अर्थ देखा जाए तो सीखना किस चीज़ को कहते हैं? तो सीखने का अर्थ होता है व्यवहार में परिवर्तन, यानी कि जो व्यवहार है उसमें अगर परिवर्तन हो जाता है और वो परिवर्तन भी कैसा होता है? वांछित परिवर्तन होता है। कैसा परिवर्तन होता है? वांछित परिवर्तन होता है। तो व्यवहार में जो परिवर्तन है वो एक प्रकार से अगर वांछित परिवर्तन हो जाता है तो उसी को सीखना कहा जाता है। ताकि बालक के जब व्यवहार में चेंजेज ही नहीं आ पाया, कोई भी बालक किसी भी चीज़ को सीख रहा है, जैसे किसी भी स्टूडेंट में, यानी कोई भी ऐसा बालक है जो मंद बुद्धि है, अगर उसके व्यवहार में परिवर्तन ही नहीं आया तो उसे सीखना नहीं कहा जाएगा। तो बालक के व्यवहार में वांछित परिवर्तन हो जाना और स्थायी परिवर्तन हो जाना ही सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ कहा जाता है, उसे ही सीखना कहा जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौशल सीखने की पहली अवस्था कौन सी है? तो अगर कोई भी बालक किसी भी कौशल को सीखता है तो उसकी पहली अवस्था किस चीज़ को माना जाएगा? अनुकरण को माना जाएगा। अनुकरण का मतलब होता है कोई भी बालक के सामने जब हम कोई भी चीज़ें, जैसे बालक को छोटे ऐसे अनार सिखाना है या बालक को कोई भी फर्स्ट वर्ड बोलना सिखाना है, तो उस चीज़ को जब हम उसके सामने बोलेंगे, जैसे हमने बोला आ, तो बालक जब इसी का बार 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 रिवीजन करता है, यानी एक प्रकार से अनुकरण करता है, तो बालक उस चीज़ को ज़्यादा अच्छे से सीख पाता है। तो कौशल सीखने की अगर पहली अवस्था देखी जाए तो किस चीज़ को माना जाता है? अनुकरण को माना जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखे हुए ज्ञान कौशल या विषय की अन्य परिस्थितियों में उपयोग करने को क्या कहते हैं? यानी कोई भी ऐसा स्टूडेंट है, कोई भी ऐसा बालक है जो अपने सीखे हुए ज्ञान या कौशल को अन्य परिस्थितियों में भी यूज़ कर सकता है, उस चीज़ को क्या कहा जाता है? तो सीखने का स्थानांतरण कहा जाता है। इसकी आपकी जो डिटेल वीडियो है वो आपके चैनल पर बिल्कुल अच्छे से पड़ी हुई है, तो आप जाकर सीखने के जो स्थानांतरण है उन चीज़ को देख सकते हैं। सीखने के आपके जैसे अधिगम वक्र हैं उन सारी चीज़ों की आपकी वीडियो पड़ी हुई है, आपकी मैराथन क्लास अपलोड कर दी गई है, उसे भी जाके आप एक बार वॉच कर सकते हैं। आपकी लगभग साढ़े चार घंटे की मैराथन क्लास है जिसमें आपकी कंप्लीट सीडीपी कराई गई है। आपके थर्टी मार्क्स की जितनी भी सीडीपी वहाँ से आनी होगी, जितने भी क्वेश्चन है उससे बाहर नहीं जाएंगे, तो आप वहाँ जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो किसी भी सीखे हुए ज्ञान को अगर एक बालक किसी दूसरी जगह पे यूज़ करता है, जैसे एक बालक ने कोई भी चीज़ क्लासरूम में सीखी है और अगर उसी चीज़ को जैसे उसके घर परिवार में किसी ने पूछा है या उस चीज़ का जो कोई भी ऐसा कार्य जो बालक एक जगह सीखता है और उसका यूज़ अगर किसी दूसरी जगह पे करता है तो उस चीज़ को क्या कहा जाता है? सीखने का स्थानांतरण कहा जाता है। कभी-कभी इसकी डेफिनेशन पूछ ली जाती है, तो सीखने के स्थानांतरण की डेफिनेशन क्या होती है? सीखे हुए ज्ञान, कौशल या विषय का अन्य परिस्थितियों में उपयोग करना या यूज़ करना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मृति सीखी हुई वस्तु का सीधा उपयोग है, ये कथन किसके द्वारा दिया गया है? तो ये कथन वुडवर्थ के द्वारा दिया गया है। यानी जो स्मृति होती है उसका अर्थ क्या होता है? वस्तु का सीधा उपयोग, यानी कोई भी चीज़ हमारी जो मेमोरी में रह जाती है जब हम उसका सीधा यूज़ करते हैं तो उसी चीज़ को स्मृति कहा जाता है, मेमोरी कहा जाता है। तो ये किसके द्वारा कहा गया था? तो वुडवर्थ के द्वारा कहा गया है। I hope आपको जितनी भी चीज़ें बताई गई हैं बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। आपके प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं आप एक बार उनको सभी लोग सॉल्व जरूर कीजिएगा। वन लाइनर के थ्रू वैसे आपके जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपके थर्टी थर्टी मार्क्स के पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड में अभी तक पूछे गए हैं वो सारे आपको कवर करा दिए जाएंगे जब तक आपका एग्जाम आता है। बहुत जल्दी जल्दी आपकी क्लासेस अपलोड कर दी जाएंगी। I hope class आपके लिए बेनिफिशियल रहने वाली है, आपके एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से मार्क्स दिला पाएंगी। I hope आपको बहुत अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो आज के लिए हमारी सीडीपी की प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी में फिलहाल इतना ही। Thank you.